हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Natural Life में। दोस्तों, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ Rumal के बहुत ही अच्छे तीन इस्तेमाल। तो सबसे पहले मैंने एक Rumal को लिया है और इसे मिडल से फोल्ड करके बीच में से कट कर लिया है। अब इसका मेज़रमेंट आ रहा है ट्वेल्व बाय सिक्स इंच। और अब इसे देखिए, हमें एक साइड से जो फोल्डेड साइड है वहाँ पर इस तरीके की कोई भी छोटी सी लेस अटैच करनी है। तो ये मैंने यहाँ पर लेस अटैच कर ली है। अब इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर जो लेस की सामने वाली साइड है वहाँ पर हम इस तरीके से दोनों कॉर्नर पर वन वन इंच की गैप छोड़कर कर्व शेप दे देंगे और इसे हमें यहाँ पर इस तरीके से मार्क कर लेना है और हम यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो मैंने कट कर दिया है। अब मैंने एक स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप का मेज़रमेंट है twenty three inch, twenty three by two inch की आप ले सकते हैं। अब इसका हमें सेंटर निकालना है। सेंटर निकालने के बाद हमें देखिए इसे हम इस तरीके से, जो हमारा रेडी हिस्सा है Rumal से उसके सेंटर में रखेंगे, एकदम सेंटर में रखना है और यहाँ पर हम इस तरीके से अटैच करेंगे। अटैच करने के बाद हमें इसे सेकंड साइड पर टर्न करना है और इस तरीके से डबल फोल्ड करना है और जो आगे का एक्स्ट्रा हिस्सा है स्ट्रिप का उसे भी हम इस तरीके से दोनों साइड से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से हम सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। तो पूरे में हम इसी तरीके से सीधी सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारी स्ट्रिप अटैच हो चुकी है। अब इसे हम सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए, एक न्यू बॉर्न बेबी के लिए बहुत ही अच्छी प्यारी सी कैप बनकर रेडी हो चुकी है। अब जो इसका बचा हुआ हिस्सा था Rumal का वो मैंने लिया है और उसे देखिए इस तरीके से हम एक बार और कट करेंगे और इसे हम ट्रायंगल शेप में फोल्ड करेंगे। अब एक कॉर्नर पर एक साइड इस तरीके से देखिए मैं 2.5 इंच पर मार्क कर रही हूँ। अब यहाँ पर हम दोनों साइड से मेज़रमेंट ले लेंगे। तो यहाँ से भी हमें 2.5 इंच चाहिए। तो इस तरीके से हम मार्क कर लेंगे और ऊपर से कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ सेंटर में भी एक छोटा सा कट लगाना है हमें और इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और जो लेस पहले ली थी हमने सेम लेस को यहाँ पर हम इस तरीके से अटैच कर लेंगे। लेस को अटैच करने के बाद सेकंड साइड पर भी सिलाई करके इसे हम सिक्योर कर देंगे। अब देखिए जो हिस्सा हमने रेडी किया है उसे इस तरीके से फोल्ड करना है और यहाँ पर हम आगे की साइड थोड़ा सा कर्व शेप देंगे और इस तरीके से पूरे में मार्क कर लेना है और जो हमने मार्किंग की है वहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे।
तो देखिए अब जो भी एक्स्ट्रा है उसे हम कट करके निकाल देंगे। अब इसे सीधा कर लेना है। तो ये देखिए एक प्यारा सा बेबी सॉक्स रेडी है। जो हमारा और बचा हुआ हिस्सा था उसमें से सेकंड पीस भी मैंने रेडी कर लिया है। तो बहुत ही प्यारे ये न्यू बॉर्न बेबी के लिए हमारे सॉक्स और कैप रेडी हो चुके हैं। इसके डिज़ाइन कलर बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही हैं। आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। अब मैंने एक और Rumal लिया है और Rumal को देखिए मैं इस तरीके से फोल्ड करूँगी और यहाँ से इसका मेज़रमेंट हो रहा है सिक्स इंच और सेकंड साइड से मैं लूँगी टेन इंच। तो यहाँ पर हम मार्किंग कर लेंगे और इसे हमें कट कर लेना है। कट करने के बाद देखिए जो बंद साइड है वहाँ पर हम वन इंच पर मार्क करेंगे और इसे हमें सीधी लाइन में ड्रॉ कर लेना है और यहाँ से हम इसे कट कर देंगे। कट करने के बाद ये हमें तीन हिस्से मिल गए हैं और दो हमें ज़िप लेनी है। ज़िप हमें Rumal के साइज़ की ही टेन इंच की लेनी है और ज़िप को हम Rumal के ऊपर उल्टा रखेंगे और यहाँ पर हम सिलाई करके अटैच करेंगे। अब ज़िप को हम सेकंड साइड पर इस तरीके से टर्न करेंगे और यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। तो ये हमारी प्रेस स्टिच हो गई है। अब जो स्ट्रिप थी छोटी सी उसे हम यहाँ पर ज़िप के साथ अटैच करेंगे। सेम तरीके से सिलाई करके हमें सेकंड साइड पर टर्न करके प्रेस स्टिच कर लेनी है। अब जैसे हमने ये वाली ज़िप अटैच की, सेम तरीके से सेकंड ज़िप को भी हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे। उसके बाद जो थर्ड पीस था उसे भी हम ज़िप के साथ अटैच कर लेंगे और यहाँ पर भी हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। प्रेस स्टिच करने के बाद ये हमारा एक पीस इस तरीके से रेडी हो चुका है। अब मैंने ली है एक शॉपिंग बैग और उसे हमें Rumal के मेज़रमेंट से कट कर लेना है। इसे कट करने के बाद इसके नीचे मैं चारों ओर सिलाई करके इसे अटैच कर दूँगी। छोटे से Rumal की डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा प्यारी होती है, सुंदर होती है, तो आप इसमें से अपने लिए ज़रूरी चीज़ें बना सकते हैं। तो ये मैंने अटैच कर लिया है। अब जो बची हुई स्ट्रिप थी उसे मैं इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। फोल्ड करने के बाद हम इसे यहाँ पर मिडल में इस तरीके से अटैच कर लेंगे और इसे मिडल में रखकर इस तरीके से मैं तीनों साइड सिलाई कर लूँगी। यहाँ पर सिलाई करने के बाद अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा लगता है तो उसे कट कर दीजिए और साइड पर भी एक एक सिलाई कर दीजिए। ये जो शॉपिंग बैग है उसके थ्रेड बिल्कुल भी बाहर नहीं आते हैं, तो ये एकदम अच्छे से फिक्स हो जाएगा। उसके बाद इसे ओपन करने के लिए, सीधा करने के लिए शॉपिंग बैग को मैं यहाँ मिडल से कट करूँगी थोड़ा सा और इसे हम सीधा कर लेंगे।
सीधा करने के बाद शॉपिंग बैग का जो कट किया हुआ हिस्सा था उसे मैंने स्टिच कर लिया है। और देखिए ये दो पॉकेट वाला हमारा बहुत ही प्यारा सा आप पाउच बोल सकते हैं या फिर क्लच बैग की तरह भी इसका यूज़ कर सकते हैं। ये रेडी हो चुका है। इसे मैंने इस तरीके से यूज़ करके आपको दिखाया है। आप अपने तरीके से इसे अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। सो प्लीज़ दोस्तों, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है, आपको थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे व्हाट्सएप, ट्विटर, फेसबुक पर शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।